सीकर एसीबी ने नागार के मकराना में बड़ी कारवाई करते हुए नगर परिशद आयुक्त को 40,000 की रिशुवत लेते रंग यहातों गरफतार किया है एसीबी की टीम ने बेसनल कुवाटर के पास आयुक्त संतलाल मकर को रिशुवत की राश्र के साथ दबोच लिया है सीकर एसीबी के डीएसबी जाकर अक्तर ने ये बताया कि आरूपी ने परिवादी संदीप कुमार से लावारिस पशों को पकड़ने के ठेके के लिए आधे रूपेओं की मांग की थी ये टेंडर करीब पौने 6 लाख रूपे का था जिसमें से आयुक्त ने आधे रूपे की मांग की थी और ऐसे में परिवादी के शकायत का सत्यापन कर एसीबी ने आरूपी को 40,000 रूपे की रिशुवत लेते हुए गरफतार कर लिया वहीं जानकारी में ये भी सामने आया है कि बिल को पास कराने की एवज में संतलाल पहले भी 70,000 रूपे की रिशुवत ले चुका था पहले भी 70,000 के रिश्वत आरूपी संतलाल ले चुका था और ऐसे में इस बार नगर परिशद आयुक्त को 40,000 के रिश्वत लेते गरफतार कर लिया गया है रंगे हातों डिवाई असपी जाकर अक्तर ने कारवाई की रिश्वत खोरों के भी होसले बुलंद हैंसे में इमानदारी के तस्वीर कहीं नजर नहीं आती लेकिन जिस तरीके से कारवाई की गई है बेहत सराहनी है रंगे हातों 40,000 रुपा की रिश्वत लेते गरफतार के आ गया है और अब कड़ी से कड़ी जोड का देखा जाएगा कि पहले में भी ऐसी रिश्वत के राश्वी ली गई थी कितनी राश्वी ली गई थी इन तमाम कड़ीओं को जोडा जाएगा